Hello my dear students, welcome to mystudynotes. इस वीडियो में मैं ग्रेड टेन का topic area of circle, sector and segment का एक क्वेश्चन डिस्कस कर रही हूँ। तो चलिए समझते हैं पहले ये क्वेश्चन और फिर उसका सोल्यूशन। तो यहाँ पे द दिया है क्वेश्चन में, the perimeter of a sector of a circle of radius 14 centimetre is 68 centimetre. मतलब पेरीमीटर ऑफ अ सेक्टर दिया है, तो सेक्टर क्या होता है? ओ ए सी बी ओ, ये पूरा जो एरिया है वो सेक्टर होता है। तो ये सर्कल का सेक्टर दिया है और इसका रेडियस हमें दिया है 14 सेंटीमीटर। और पेरीमीटर, पेरीमीटर मतलब उसकी सिर्फ बाउंड्री कितनी है वो दी है। मतलब अगर मैं एक थ्रेड लेती हूँ और मेजर करती हूँ ओ से ए, ए से फिर सी, बी, सी और बी और बी से अगेन ओ, तो वो थ्रेड का लेंथ पूरा कितना होगा वो हमें दिया है 68 सेंटीमीटर। तो पेरीमीटर मतलब हम जो बाउंड्रीज में चलते हैं वो पेरीमीटर होता है। तो उस ये सब वैल्यू से हमको क्या निकालना है, find the area of the sector. Area मतलब ये जो सेक्टर के अंदर कितनी स्पेस है यहाँ पे वो हमें निकालना है, जो हमें वैल्यूज़ दी है उसके, उससे। तो अब जब हमें एरिया ऑफ सेक्टर दिया है तो उससे हमें को हम कैसे निकालेंगे, area of sector O A plus O B plus arc A C B, इतना वैल्यूज़ हमको दी है। ओ ए प्लस ओ बी और ए सी बी का टोटल जब हम करेंगे तब हमें पेरीमीटर मिलेगा जो हमें दिया है ऑलरेडी 68 सेंटीमीटर। तो ओ ए और ओ बी 14 14 है, तो उसमें से हमको आर्क ए सी बी का वैल्यू मिल जाएगा, ये जो आर्क लेंथ है वो मिल जाएगी। और आर्क लेंथ मिलने के बाद उस आर्क लेंथ को हम एरिया ऑफ सेक्टर के फॉर्मूला में डालेंगे तो हमें area of sector O A C B भी मिल जाएगा। तो इस तरीके से हमें ये सम को प्रोसीड करना है। तो पहले हमने गिवन जितना भी दिया है क्वेश्चन में वो हमने लिख दिया, यहाँ पे पेरीमीटर दिया है, रेडियस दिया है, सेंटर सर्कल है विद सेंटर ओ। अब जैसे मैंने समझाया कि जो पेरीमीटर है वो O A plus O B plus arc A C B की वैल्यू दी है हमें 68 सेंटीमीटर, उसमें से हमें ओ ए और ओ बी की वैल्यू पता है, तो आर्क ए सी बी की वैल्यू हम निकालेंगे। तो ये 14 प्लस 14 28, उसको हम लेके जाएंगे राइट हैंड साइड में, तो हो जाएगा 68 माइनस 28 मतलब यानी कि 40। तो लेंथ ऑफ द आर्क क्या मिला हमें, 40 सेंटीमीटर, मतलब ए सी बी हमें मिला आर्क ए सी बी 40 सेंटीमीटर। तो अब नेक्स्ट हमें निकालना है area of sector, area of sector O A C B O, जो छोटा वाला ट्रायंगल के साथ छोटा जो था वो निकालना है, उसका वैल्यू छोटा सर्कल का, यहाँ पर ये वाला, इसका हमको पूरा निकालना है।
इस तरीके से। तो उसका कैसे होगा? Half into radius into arc length. तो हाफ इंटू रेडियस दिया है फोर्टीन और आर्क लेंथ दी है निकाली हमने यहाँ पे ऊपर फोर्टी, तो इसको हम निकालेंगे तो टू एटी। तो एरिया ऑफ सेक्टर आया हमारा टू एटी। तो इस तरीके से हमको ये दोनों वैल्यूज़ मिल जाती है। आई होप आपको समझ में आया होगा कि ये क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। अगर आपको मेरा वीडियो समझ में आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। Thank you and thanks for watching.